सीएम साहब ने ये कहा है कि कोई मकान नहीं टूटेगा, जिसमें वो बह रही है आपकी Kukrail, जी जी उसी को संधिकरण किया जाएगा किसी का कोई नुकसान नहीं होगा।
शाही गुंबद जी। आपसे अभी मुलाकात हुई लोगों ने उनके आगे कहना है जी। एक भी मकान नहीं टूटेगा। जिन भी अधिकारियों ने वहाँ पे निशान लगाए हैं,
और इसके लिए सीएम जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
राजधानी लखनऊ के पंतनगर इलाके और Kukrail नदी के किनारे बसे किसी भी घर को तोड़ा नहीं जाएगा, ये ऐलान करके सीएम योगी ने यहां रहने वाले लोगों को खुश होने की सबसे बड़ी वजह दे दी है। सीएम योगी ने खुद वहां के स्थानीय निवासियों के साथ बातचीत की और सबको इस बात का आश्वासन दिया कि बुलडोजर की अब कोई कार्रवाई नहीं होगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, सीएम योगी ने उन अधिकारियों की लिस्ट भी मांगी है जिन्होंने सर्वे के दौरान लोगों के घरों पर लाल निशान लगाए थे। उनका आदेश है कि लोगों के बीच ऐसी बात फैलाकर उन्हें गुमराह करने वाले अधिकारियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
किसी भी गरीब की ना जमीन जाएगी, ना उनका मकान टूटेगा। नदी की चौड़ाई वहाँ पे कम से कम रखी जाएगी और ऐसी व्यवस्था बनाई जाएगी कि कभी भी भविष्य में वहाँ पे बाढ़ का या नदी का पानी मोहल्ले की तरफ ना जाए। अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश है कि आप लोग वहाँ पे नदी का इस तरीके से विकास करें कि किसी का भी ना मकान टूटे, ना किसी की ज़मीन जाए। और अगर इन केस किसी का मकान या ज़मीन जाती है गलती से भी कम से कम चौड़ाई में, तो उसका उचित मुआवजा भी दिया जाएगा।
मुआवजा भी
और मुआवजा देने की बात करिए कि अगर नदी की कम से कम चौड़ान में भी किसी का मकान जाता है तो उसको
मुआवजा देने की बात कुछ आ, कुछ बताया क्या कि कितना कम से कम में कितना मीटर तक हो सकता है, ऐसा कुछ डाटा बताया?
ये ये अधिकारी डिसाइड करेंगे।
ये अधिकारी
लेकिन आ, उनके जो वक्तव्य मतलब वर्ड्स थे कि मिनिमम पैंतीस उन अभी अभी जो पैंतीस मीटर रखा गया है उसको अट्ठारह से बीस मीटर करने के लिए उन्होंने बोला है कि अगर संभव हो तो इसको कम से कम करें और किसी प्रकार का जो निशान लगे हुए हैं सारे निशान को वहाँ से इमीडिएट मिटाए जाएं और पूरे इलाके में जा करके अधिकारीगण दौरा करें और एक एक घर वालों को बताएं कि आपका मकान नहीं तोड़ा जाएगा।
पैंतीस मीटर के अंदर, पैंतीस मीटर के अंदर, बीस मीटर कहीं
ये योगी जी के शब्द।
कितनी संतुष्टि है, कितना रिलीफ पा रहे
बहुत ज़्यादा संतुष्टि है, क्योंकि हम ही नहीं, हमारे जैसे हजारों लोगों का एक एक पैसा बहुत मेहनत से कमाया हुआ था और जीवन में आदमी एक ही मकान बना पाता है और अगर वो मकान कोई उसके सामने से तोड़ दे तो कितना दुख होता है।
बहुत बहुत।
तो आज हम सभी लोग पूरे इलाके की तरफ से योगी जी को बहुत बहुत धन्यवाद बोलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद बोलते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
योगी जी ने हम लोगों की सारी समस्याएं सुनी और उसका जो भी समाधान दिया उससे बेहतर समाधान नहीं हो सकता।
बता दें कि अकबर नगर के बाद Kukrail किनारे वाले पंतनगर, खुर्रम नगर, रहीम नगर और अबरार नगर में घरों को तोड़ने की बात कही जा रही थी। Kukrail river फ्रंट के क्षेत्र में जो भी घर आ रहे थे उन्हें चिन्हित किया गया था, उस पर लाल निशान लगाया गया था सर्वे टीम के द्वारा, जिसके बाद से लोगों के बीच डर का माहौल था। मगर अब सीएम योगी के आदेश के बाद लोग एक दूसरे को मिठाइयां खिलाकर खुशियां मना रहे हैं, तो दूसरी तरफ वो अधिकारी सहमे हुए हैं जिनकी लिस्ट मांगी गई है। एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।